स्वागत आपके अपने यूटूब चैनल हैल सैवन में फ्रेंड्स जब हमारे घर में एक बेबी जनम लेता है वो भी बेबी बवाय हो तो सबसे ज़्यादा समस्या होती है कि उसके प्राइबेट पार्ट को कैसे हम साफ करें और कैसे उसे खोले जिसको कहते हैं कि बच्चे का सुसु खोलना क्योंकि अगर हमारे घर में कोई बड़े बुजर्ग नहीं रहते हैं या जो पैरेंट्स हैं वो कहीं बाहर रह रहे हैं रूम लेके रह रहे हैं या फिर उनके साथ में जैसे दादी नानी ऐसे लोग कोई नहीं है या उनके आस पर उसकोई ऐसा नहीं जो उन्हें बताएं तो फिर उनके लिए ये बहुत बड़ी समस्या हो जाती कि वो अपने बच्चे का सुसू कैसे खोलें उसे कैसे साफ करें क्योंकि नहीं आइडिया होता है मैं विहान की बात करो मुझे थोड़ा भी आइडिया नहीं था कि बच्चे का सुसू कैसे खोलते हैं कैसे साफ करते हैं उसको कब तक खोलना चाहिए या कब से खोलना सुरू करना चाहिए या वो एक दिन में खोलता है और कब तक हम खोल सकते मतलब बहुत सारे मन में क्वेश्चन थे फिर लाश्टली मेरी एक छोटी दादी है उन्होंने मुझे बताया कि बेबी का प्राइबेट पार्ट हम कब से स्टार्ट कर सकते हैं कब तक खोल सकते हैं और बेबी के प्राइबेट पार्ट को खोलते समय हमें कौन-कौन सी गलती नहीं करने चाहिए साथ में उन्होंने ये भी पता है कि अगर हमारा बच्चा एक साल का हो गया है तो क्या पेबी का प्राइबेट पार्ट एजली घर पे खोला जा सकता है या सच में डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है क्योंकि कुछ लोगों का कमेंट भी आया था कि मेरा बच्चा एक साल का हो गया उसका प्राइबेट पार्ट नहीं खुला है हम क्या करें तो यह सारी जो चीज़ें हैं इसको देखते भी हमने ये वीडियो बनाया ताकि जो चीज़े मेरे पास है जैसे मैंने अपने विहान के साथ उसकी जो प्राइबेट पार्ट उसका जो सुसु है उसको क्लीन किया साफ किया उसका सुसु खोला है वही मैं आप लोगों से सेर कर रहे हूं ताकि अगर आपके घर में कोई बेबी बॉय है तो आप इसली उसका सुसु घर पे खोल पाए तो फ्रेंड्स वीडियो को इसली आप घर पे अपने बच्छे का प्राइबेट पार्ट जो बच्चे कर सुसु होता है उसे आप खोल सकते हैं बिना किसी के मदद के तो फ्रेंड्स हम लोग वीडियो को स्ठाट करते हैं सबसे पहले हम ये जानेंगे कि बच्चे का प्राइबेट पार्ट हम कब से खो हैं और rec tattoo节 ऑप अंगद अग्या कई रीजिनियंक्या माद में कि यह थो में मतलब ऑघ आप ऐसे थोड़ा सा जो आफ दोगी बहुतिया दोगाल stick det abortion चैफ सबसे पहले दिन से क्या करना है जो चम्डि है उसको दोनूं हाथों से थोड़ा सब ऊपर करना है और वहां पहले पहले तो शुल्क मारतीत करना है और उसके बाद प्रेलिद नहीं सब्सक्राइब वहीं चैविज़ा की और वहां धाला हम उन्हें है अगर और हवा अंदर चली जाएगी तो फिर वहां पे गंदगी बैट जाएगी जो कि आगे चलके बच्चे के लिए ठीक नहीं रहेगा इंफेक्शन पैदा कर देगा फिर सेकेंड टाइम जब हम ट्राइब कर रहे हैं तो फिर हमें क्या करना है कि जितना हम उठा के फूप म पिसक्ति है आपको हलका सा नीचे करना है बहुत हलका सा और वहां पर आपको कोई बॉटल लेना है या मगलेना है उससे द roughly विवनगी बिलकूल और पजिए element माथन हास दाल दिया है ईसा नहीं करना है कं पत्ला धार जैसा पानि उसके बाद पुरे श।ो पर जितना वो खुला रहेगा उस एरिया पर आज आएगा फिर आपको एक कॉटन का सूती कपड़ा लेना है उसके बाद उसको कुब अच्छे से हाथ से पकड़ के क्लीन कर देना है जो थोड़ा बहुत खुला रहेगा मैं उसकी बाद कर रही हूँ ऊपर पूरे सूसू की ब बहुत ही बहतर रहेगा आपको सर्सो का तेल लेना है और बच्चे के वो जो सुसु वाला एरिया जितना खुला हुआ जिसको आपने क्लीन किया है उसे पर आपको तेल लगा के और दो तीन बार खुब अच्छे से चमडी ऐसे उठा के उपर करके खुब तेज जितना तेज कि तो तीन बार फोड करीका और ठुरं फिर बच्चे की जो चमडी उसको उपर की तरफ खीच दीजे मतलब पूरा पैक कर देजिए ऐसा ही आपको करना है और यह काम आपको दिन भर में कम से कम तीन बार करना है आप τα दूपा करना है तो यह दिन भर हो रहा है उसी दिन से अगर आप कर रहे हैं तो डेड़ महीने के अंदर आपके बच्चे का सुसू इजली खुल जाएगा अब हम बात करेंगे कि जो बच्चे एक साल के हो गया तो हमें क्या करना चाहिए तो ऐसे बच्चों को सबसे पहले हमें उन बच्चों का सुसू क्लीन करने की आदि दलवानी चाहिए क्योंकि जब सुसू पुरा पैक है अंदर गंदगी है तो फिर खुलेगा कैसे तो उसके लिए हमें सेम प्रोसेस अपनाना है कि सुसू को थोड़ा सा हलका से उपर करिए फूकिए जब एक पर हवा अंदर थोड़ा चला जाएगा उसके बा ब copies ताके अगा जो हमारे जन्नम वाले बच्चे होते हैं उनका डिड़ मैने के अंदर मेंने बता है, एकसी डिड़ मैने की अंदर आप एजली मौष्ये की बात तरहे तो उनका तूक खोलने में तीन मेने C4 मेंने भी लग जाएगे उसमें समय थोड़ा ज्यादा लगेगा लेकिन आपको हिम्मत नहीं हाना, आपको दिन पर में तीन से चार बार ये चीज अपने बच्छे पर करते रहना है, ताकि उनका जो आपका बच्चा है, उसका सुसुख घर पर एजली खूल पाए, बिना डॉक्टर के हाँ दोड़े भागे, फ्रेंट्स आप हम बात करेंगे जिसकी वजह से बच्चे को बहुता ज्यादा प्रॉब्लम होता है, इंफिक्सन हो जाता है, लालल दाने निकल जाते हैं, कभी-कभी बलड भी आ जाता है, और वो गलतिया क्या है, गाओं में अकसर होता है कि लोग दाई को बुला देते हैं, जो मालिस करने वाली जो मम्मा कि रहता है कि मैं सब कर लेती हूं, उनके अंदर एक confidence रहता है, जबकि वो ठीक नहीं है, वो बच्चे का सूसु पूरा एक के बार ऐसे नीचे खिसकाएंगी और राख ले लेंगी, गाओं में जो राख होता है वो राख ले लेंगी, और राख को ऐसे हाथ पर रगड के ब लगाएंगे, फिर खीचेंगे फिर और उनको लगता है कि एक दिन में मैंने मतलब बच्चे का सूसु खोल देना है, जिससे बच्चा बहुत पेन में रहता है, बच्चा बहुत चीकता है, चिलाता है, दर्द में रहता है, और उसके बाद लाश्टली वो यहां तक लेके मतलब समझ लीजे कि अभी पूरा खुला भी नहीं रहता है, फिर वो खीच देती है, और गाउंवालों को कहते हैं, कोई रिकत नहीं है, जिसकी वज़े से हमारे बच्चे को दो तीन दिन तक बुखार रहती है, जो मैं बता रही हूं कि बगल का एक बेबी था, उसको दो बच्चा बहुत पेन में था, और लाष्ट में दो तीन दिन बाद वो सुसु देख रहे हैं, तो खुला भी नहीं है, फिर वो लाष्ट में मतलब समझ लीजे कि बहुत उनको प्रब्लम होई, फिर वही है कि हमने उनको बताया कि ऐसा है, मेरी दादी बताय थी विहान के सम कुछ लोग मिट्टी का वियूच करते हैं, बेबी के सुसु पे लगाते हैं, लेकिन वह हम और गंदगी फैला रहते हैं, जिसे हमारे बच्चे को इंफिक्सान हो सकता है, तो हमें वह काम नहीं करना है, फ्रेंड्स आप एक लाष्ट और इंपो बताएं कि जो कि आपका ज सुरू से मेहनत करना पड़ेगा, जब आपको देख रहे हैं कि सुसु खुल गया उसके बाद भी आप लगातार एक महिना कॉंटीन्यू, उसी तरब बच्चे का सुसु खोल के तेल लगा के फूप मार के आप एक महिना और आगे भी करना है, जब आप ऐसा कर लेंगे फिर यह तरब बच्चे का सुसु खोल गया उप नहीं हो सकता है, फिर वो कब भी नहीं पैक होगा, पूरे लाइफ टाइम बच्चे का सुसु खोल ठीक रहेगा, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको दॉक्टर के पास भी नहीं भागना पड़ेगा, लेकिन अगर कैसा लगा सूसू खोलने का आप लोग हमें कमेंट में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि ऐसे ही मोश्ट इंपॉर्टन वीडियो मैं आपके लिए लाती रहूं मिलती हूं नेक्ट वीडियो में थैंक यू सो मच कहां है कि अ कि